अगर आपको कुछ ऐसा रेसिपी मिल जाए वो भी नॉन भेज में जो एक बर बनाए और दो मैने तक आराम से हम खा सकेंगे तो सोचे कितना मजा आएगा हमें तो आज के वीडियो में ऐसा ही कुछ रेसिपी दिखाया है मैंने वीडियों पर बने रहें अगर आपको आज करने से पहले तो लाइप कॉमेंट और नियुक आज करते हैं तो आज का रेसिपी के लिए यहां पर मैंने 500 ग्राम चीकन लिया है आपको जो मीड पसंद है वह ले सकते हैं लेकिन इसको मैंने एक गंटा पहले थोड़ा सा नमक डाल के मेरीनेट करके रख द आप इस रेशीपी में अपने मन पसंद का मेट भी ले सकते हैं कोई प्रब्लम नहीं होगी रेशीपी एस रहेगी तो अभी चिकन को रख देते हैं साइड में चली भसाला तयार कर लेते हैं इसके लिए मैंने कड़ाई गरम कर लिया है और एक चमच मेथी डाल दिया है अब ह काली मेर्च 15-20 काली मेर्च है तो चलिए पहले इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं तो यहां पर मैंने जो मसाला पकने में थोड़ा टाइम लगता है उसको पहले डाला है जब यह सारा मसाला थोड़ा सा पक जाए उसके बाद में हम डालेंगे इसमें मस्टर्ड तो यह थो चमच सorrow डाल डाला है मने तो सर्सो को पखने में बहुँ जाधा टाइम नहीं लगता है यह बहुँ झाल जल्दी पख जाता है लगबख आधा मिनिट कने पग जाता है, अब ये मसाला तयार हो गया है, तो चलिए मसाला को निकाल लेते हैं एक फ्लेटे में और इसको ठंड़ा होने के लिए छोड़ देते हैं, जब ये कम्प्लिटली ठंड़ा हो जाएगा, उसके बाद ही अम इसको पीशेंगे तो चलिए इससे आगे का प्रोसेस करते हैं तो ये देखिए कड़ाई गरम कर लिया है अब डाल देंगे रिफाइंड ओल जैसे ही तेल गरम हो जाए उसके बाद हम डाल देंगे ये हमारा काटके रखा हुआ चिकन आज के रेसिपी में मैंने वीट बोन चिकन दिया हुआ है अगर आप चाहे तो बोनलेस भी ले सकते हैं तो इसको अभी हम डीप फ्राइ करेंगे इसके लिए थोड़ा सा धक्के पकाऊंगे मैं तो ये धक दिया है मैं जब तक चिकन फ्राइ हो रहा है चलिए मसाला को पीछ लेते हैं ठंडा हो गया हमारा मसाला अब इसको पीछ लेते हैं मैं या पर ये मिक्सर ग्राइंडर में पीछ लोगे आप सिल्वर्टे में पीछ सकते हैं चिकन का अचार बनाने के लिए हमें दरदरा सा मसाला चाहिए फाइन पाउडर नहीं बनाना है हमें तो चलिए मसाला को रख देते हैं साइड में देख लेते हैं चिकन का क्या हाल है तो यह देखे एक साइड में अच्छी तरह से पग गया है इसको हमें टीप फ्राइ करना है बहुत अच्छी तरह से इसमें जो भी मौस्चर है उसको सारा सुखाना है मौस्चर बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए नहीं तो हमारा जो पिकल है खराब हो जाएगा क्यूंकि हम चिकन को लॉंग टाइम के लिए रखेंगे इसलिए इसका सारा मौस्टर शुखाना है तो यह देखिए हमारा चिकन फ्राइ हो गया है फ्राइ होने के बाद में चिकन का साइज थोड़ा सा कम हो गया है तो यह देखिए इसलिए थोड़ा कम दिख रहा है यमारा चिकन अब मैं चिकन को एक प्लेट में निकाल लूंगे उसके बाद आगे का प्रोसेस करेंगे तो यह देखिए कड़ाई को गरम कर लिया है मैंने अब मैंने डाला है यहां पर मस्टाड ओयल 4 टेबल स् अब मैंने यहां पर कम तिल का यूज किया है अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा कौंटिटी भी यूज कर सकते हैं तो यह देखे अब जो मसाला आमने तयार करके रखा हुआ था उसको डाल दूंगे में दो चम्मच इसको भी मिला लेंगे बहुत अच्छी तरह से इस तरह से बनाया हुआ चिकन का अचारा फ्रीज में रखे दो मैने तक आराम से खा सकते हैं ज्यादा लंबे समय तक खाना है तो आप तेल की क्वांटिटी को थोड़ा बढ़ा दीजेगा तो यह अच्छी तरह से प्रिजब हो जाएगा तो आप डाल देंगे नमक नमक ध्यान रहे पहले भी हमने डाला हुआ है मेरिनेट करते समय तो पहले एक बार चक लिचे उसके ब अब से वेस्टिस्ट में वाइट भीनेगर होता है तो अगर हो सके तो आप वाइट भीनेगर के यूज कीजेगा दो छोटा चमज वाइट वीनेगर डाल दीजेगा बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है क्योंकि मुझे थोड़ा सा हेल्थ प्रोब्लम है ज्यादा खट्टा हो जाएगा उसके बाद में हम इसको ग्लास के जार में स्टोर करके रख सकते हैं लेकिन मैं एक बोल में ही सर्फ करके दिखाऊंगी आपको तो यह देखिए हमारा डिलीशस यम्मी चिकन का अचार बनके तयार हो गया है एक बार बना ये फ्रीज में रखे जब बन चाहे त पिकल करके रख सकते हैं तो आप भी इसी तरह से बनाए और खाये इंजोर कीजे अगर रेशिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कॉमेंट और सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा तो चले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक इने बाबाई